हिंदी को नहीं फ़र्क पड़ता, हमें फ़र्क पड़ता है। अगर भाषाओं का विकास नहीं हुआ तो हमारा विकास भी नहीं होगा, हम नहीं बढ़ पाएंगे आगे।
इस सत्र की आखिरी वक्ता सायमा। सायमा, हम लोग जब बात कर रहे थे, सुजाता ने जो बातें शामिल की और आप न्यू मीडिया को देख रही हैं, आप रेडियो को देख रही हैं, रेडियो पर जो श्रोता आप जिस अंदाज में आपसे बात करते हैं, कई बार मुझे लगता है कि वही श्रोता यदि सोशल मीडिया पर आए तो उसकी भाषा बदल जाएगी। और कुल मिला के स्थिति ये है कि हम बार बार जब हिंदी की बात कर रहे हैं, भाषा की बात कर रहे हैं, तो ये सिरा जो है शालीनता वाली, भद्रता वाली, एक तहजीब वाली, उस सिरे पर मुझे लगता है कि अभी बहुत ज़्यादा हमने शायद बात नहीं की है, आगे बातचीत करेंगे। कुछ जोड़ना चाहेंगे आप इस तरह से?
सबसे पहले दिग्गजों के बीच मुझे ये जो कुर्सी मिली है तो राजकमल प्रकाशन का बहुत शुक्रिया। मैं यहाँ बैठना डिज़र्व नहीं करती हूँ, लेकिन वाकई अभी तक जो चर्चा हुई है भाषा को लेकर वो बहुत इवॉल्व्ड, जिसको मैं कहूँगी, चर्चा हुई है। मैं बहुत आम जीवन को थोड़ा छूना चाहती हूँ। पहली बात जो ज़िंदगी में सीखी थी कि एक इंसान अपनी ज़बान के पीछे छिपा हुआ होता है। हम जो बोलते हैं, हम जो सोचते हैं, हम जो महसूस करते हैं, वो हमारे शब्द ही दूसरों तक पहुंचाते हैं। रेडियो एक ऐसा मीडियम है जहां सिर्फ मेरी आवाज़ आती है और वहाँ बहुत ज़रूरी है कि मैं सही बोलना सीखूं। जब एफएम आया तो आ, हमें ये कहा गया कि आकाशवाणी से उसको थोड़ा सा आ, अलग ऐसा रखना है कि अब आप अपने दोस्त से बात कर रहे हैं। तो बहुत सारे प्रेजेंटर्स ने ये समझा कि अच्छा दोस्त से बात करनी है, मतलब कि अब भाषा पे बहुत गौर नहीं करना। क्यों, दोस्त को भाषा नहीं आती क्या? आती। लेकिन मुझे ऐसा लगा कि हम खो गए, हम कहीं आज भी खोए हुए हैं, भाषा को लेकर नहीं, खुद को लेकर। हम व्यक्त नहीं कर पा रहे हैं खुद को, इसलिए क्योंकि हमने किसी भी भाषा को ठीक से नहीं सीखा है। ये बहुत बड़ी कमी है, शायद हमारे स्कूलों की, शायद हमारी तरबियत की, हमारे माँ बाप की, जो आज अपने बच्चों से अंग्रेज़ी में बात करते हैं ताकि उनके बच्चों को कॉम्प्लेक्स ना हो। उन स्कूलों की जो ये कहते हैं कि हफ्ते में एक दिन हम हिंदी बोलेंगे, हम एक दिन वो बोलेंगे जो हमारी भाषा है, जो हमारी पहचान है। मतलब हम पूरे हफ्ते में एक दिन खुद से मिलेंगे और बाकी दिन यहाँ पे हमने भाषा को खोया है और ख़ुद को भी। मुझे ऐसा लगता है कि हिंदी, हिंदुस्तानी जो हमारी भाषा है, उसको पहले आम बनने की ज़रूरत है, उसको पहले उस कॉम्प्लेक्स से निकालने की ज़रूरत है जो हर घर में घुस गया है, हर दिल में घुस गया है, हर जहन में घुस गया है। नाना नानी और हमारे दादा दादी को हमें डांटना नहीं है कि हिंदी में क्यों नहीं बात कर रहे, ना तो उसको डांट की भाषा बनानी है और ना हमारे माँ बाप को ये हमें एहसास दिलाना है कि हम कमतर हैं अगर हम हिंदी बोलते हैं तो।
उन टीचरों से जाके बात करनी है जो ये कहते हैं कि मेरी क्लास में इंग्लिश बोली जाएगी, आप घर में भी इंग्लिश बोलिए। माँ बाप को उन टीचर से जाके मिलना चाहिए और कहना चाहिए कि नहीं, घर में हम अपनी भाषा बोलेंगे। ये चुनौतियाँ हैं जिनको हर हर इंसान को कहीं ना कहीं ये लड़ाई लड़नी पड़ेगी। ये मेरी ज़िद है कि पहले मैं उस भाषा को सीखूंगी जो मेरी पहचान है, क्योंकि मैं क्या सोचती हूँ, मैं क्या महसूस करती हूँ, मैं क्या कहना चाहती हूँ, अगर मुझे ही अपनी भाषा नहीं आएगी तो मैं कह नहीं पाऊंगी। आज ये सवाल उठता है कि क्या ये पीढ़ी सोच नहीं पाती? मुझे ऐसा लगता है कि ये पीढ़ी व्यक्त नहीं कर पाती। वो सोचती है, वो महसूस करती है, वो कहना चाहती है, मगर वो कैसे कहे। कुछ लफ्ज़ हैं जो हम बहुत, हम आम तौर पे लोगों से सुनते हैं और वो बार बार आते हैं जब वो भाषा का प्रयोग करते हैं। जैसे मतलब, मीनिंग, हर दूसरा शब्द मतलब होता है। मतलब ये, मतलब वो, मतलब ये, मतलब वो। अब ये मतलब क्या है? ये एक पुल है, पुल होना था इसको दो नदियों के बीच में, जिससे हम पार कर जाएं, एक विचार से दूसरे विचार की तरफ पार कर जाएं। मगर नदियां सूख गई हैं, पुल रह गया है, तो हम मतलब पे ही अटके रहते हैं, क्योंकि हम पढ़ते नहीं हैं। किसी के हाथ में हिंदी की किताब नज़र आती है तो लोग उसको घूरते हैं, मुझे ऐसे देखते हैं कि तुम्हारे पास इतनी हिंदी की किताबें, तुम अभी भी हिंदी पढ़ती हो। तो मैं उनको कहती हूँ, हम बचपन से हिंदी पढ़ते थे तो हम आज भी क्यों नहीं पढ़ेंगे। लेकिन अब मैं ज़िद में हिंदी पढ़ती हूँ, अब ये मेरी ज़िद है। ऐसी कोई ज़बान नहीं है जो कमतर है और ऐसी कोई ज़बान नहीं है जिसने ताज पहना है। हमारे संस्थाओं को क्या करना चाहिए इस पे मैं नहीं बोलना चाहूँगी क्योंकि ये बहुत कम वक्त है बोलने के लिए, लेकिन हमें क्या करना चाहिए ये जिम्मेदारी तो हम उस पे सोच सकते हैं ना। हिंदी ख़ास तब बनेगी जब वो आम बनेगी। और हम इस उस दुनिया में रहते हैं जहाँ पे इजाज़त नहीं है मुझे कि मैं खुल के हंसूं, क्योंकि इमोजी से काम चल जाता है। तो जो इमोजीज़ हैं ना, उन्होंने बहुत सारे शब्दों को ब्लॉक कर दिया है। हमें नहीं पता कि संकोच क्या होता है, उसके लिए इमोजी है। हम शॉर्टकट की दुनिया में बहुत खो गए हैं, बट ज़िंदगी तो बहुत लंबी होती है ना, उसका कोई शॉर्टकट नहीं होता। तो शायद अब ये समझना होगा कि बहुत सारी अच्छी चीज़ें हमारे इर्द गिर्द हो रही हैं, बहुत कुछ सीखने को है हमारे पास और बहुत आसान है सीखना, इतना मुश्किल नहीं है। वो किताब अगर लाइब्रेरी से मुझे नहीं मिली तो मैं उसको ऑनलाइन पढ़ सकती हूँ, उन न्यूज़ चैनल्स को भी सुन सकती हूँ भाषा के लिए जिनमें मुझे सिर्फ उनकी भाषा सुननी है, उनके विचार नहीं, सीखने के लिए कि जब मैं कोई बात कहना चाहूँ तो मेरे पास अल्फाज हों, शब्द हों, मैं अटक ना जाऊँ कि दूसरे को ये मौका ना मिल जाए कि वो मेरी बात कह दे। ये नहीं होना चाहिए। हिंदी को नहीं फ़र्क पड़ता, हमें फ़र्क पड़ता है।
अगर भाषाओं का विकास नहीं हुआ तो हमारा विकास भी नहीं होगा, हम नहीं बढ़ पाएंगे आगे। जो शब्दकोश होता है ना, उसमें कभी किसी शब्द को निकाला नहीं जाता, जोड़ा जाता है। तो कोई भी भाषा ऐसी नहीं होती जिनमें और भाषाएं जुड़ी नहीं होती, और इससे परहेज़ नहीं होना चाहिए, सच में नहीं होना चाहिए। सिर्फ इतना कहना चाहूँगी कि हिंदी, हिंदुस्तानी कोई भी भाषा हो, हम सबसे पहले वो भाषा सीखते हैं, वो शब्द सीखते हैं जो हमें नहीं सीखने चाहिए, और फिर बाद में महसूस होता है कि बहुत सारा वक्त ज़ाया हो गया। अभी भी समय, वो हिंदी की किताब जो ख़रीदने में कुछ देर हो गई, और ख़रीदिएगा प्लीज़। कभी-कभी ज़रूरी नहीं होता कि हम किताबें इसलिए ख़रीदें कि हमें हर एक किताब को पूरी तरीके से पढ़ना है। कभी-कभी ज़रूरी ये भी होता है कि हम आसपास अपना माहौल अच्छा बनाएं, ख़ुद को किताबों में घेरें, ताकि धीरे-धीरे ही सही, हर दिन ही सही, एक ही पन्ना सही, हम पढ़ें, क्योंकि जब तक हम पढ़ेंगे नहीं तब तक हम बढ़ेंगे नहीं। बस इतनी ही बात कहना चाहूँगी।
बहुत शुक्रिया दोस्तों।